उज़ा सरहदी बाड मेर में एक शाम जवानों के नाम रही देश की सरहदों पर अपने लहों को निचूडने वाले वीर सपूतों के परिवार वालों को सम्मान देने के लिए बाड मेर मेर में थार के वीर कारिक्रम कायोजन किया गया जिसमें शहीनों को सम्मान दिया गया है वतन से मुहबत का तरीका बता दिया तू ने जी के मरना तो सब को आता है मर के जीना ऍमादी है जवान के सम्मान में जलती ये शमा लाफानी है चो कभी न भुझेगी जवानू का जजबा हर दम सरहदों पर सैलाब बनकर खड़ा रहेगा सरहदों को महफूस करता रहेगा जिन जवानू ने सरहदों पर अपने प्राणों को हसते हुए कुर्बान किया भारत पाकिस्तान सीमा पर बसे बाडमेर के उन शहीदों की परिवारों की सम्मान में थार के वीर नाम से कायकरम आयजित किया गया हजारों लोगों की मौजूदगी में देश के सबसे बड़े सैन्य सम्मान विजेता परमवीर चक्र संजय कुमार और शौरगी चक्र विजेता अनुराख कुमार ने शहीद परिवारों को सम्मान से नवासा। आईजिन में पुलवामा उरी समेथ विभिन जगों पा शहीद हुए वीरों के लिए दो मिनिट का मौन रखकर श्रधांजली दी गए। परमवीर चक्र संजय कुमार और शौरगी चक्र विजेता अनुराख ने अपने पराकरम की कहानी को हजारों लोगों के सामने रखा जिससे युवाओं में देश के प्रती जज़बा बढ़ा और वो मा भारती की हिफाज़त के लिए सरहदों पर जाने के लिए उतावले हो सबसे उपर की अनभूती है कि ऐसा मौका मिला और ऐसा में करो तो यदि वो चीजे हैं और वो उसको अपने अंदर बढ़ावा देते हैं तो वो बहुत आगी जाएंगे और इन फोर्सिस को जॉइन करके वो मौका मिलेगा उनुराख थार की भीर कारिक्रम में बाड मेर के भामशाहों ने शहीत परिवारों को 11-11,000 रुपए की नकद राशी और एक एक भूखन देने की घोशना साथ ही माउंट एवरेस्ट पर दो बार पते करने वाली राजस्थान की बेटी मेजर दिविकार राठोर ने कारिक्रम थार के वीर को संबोधित करते हुए कहा कि बे जो टीम के जितने भी मेंबर से उन सब का यह योगदान था कि जो हमें टास्क मेरा था उसको पूरा करने के लिए हम आगे बड़े वीरों के सम्मान में आजित कारिक्रम तैद दो घंटे की जगे पांच घंटे तक चला पाकिस्तान की सीमा से महज 100 किलोमीचर पहले बाडमेर जिला मुख्याले पर आयोजित इस आयोजिन में माभारती के लिए लोगों के जोश ने समा ही बांद दिया वुपेश शाचारिये जी मीडिया बाडमे